जय जवान जय किसान, नमस्कार, दुआ सलाम, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? आशा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे हैं। आज दिनांक 4 जनवरी 2023 है और अभी फिलहाल में सभी भाइयों का कमेंट आ रहा था कि भाई आपके क्षेत्र में जो आलू का फसल है वो कैसा है, खुदाई कैसी चल रही है, कोई बीमारी लगी या नहीं लगी है, क्या स्थिति है। तो इसी करो लेकर के मैं अभी फिलहाल में खेतों में ग्राउंड रिपोर्टिंग के लिए आ गया हूँ। अपने क्षेत्र के ही खेतों में हूँ। अभी फिलहाल में मैं लगभग छिबरामऊ से चार पाँच किलोमीटर दूर हूँ और खेतों में यहाँ पे आपको जहाँ भी नज़र जाएगी आलू ही आलू नज़र दिखाई देगा भाई साहब। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी दे दी जाए। लेकिन भाई साहब जो भाई ना सब्सक्राइब नहीं करना सब्सक्राइब ना करो, लेकिन यार वीडियो में मेहनत पड़ता है तो लाइक तो कर ही दिया करो यार, लाइक तो बनता है ना, तो प्लीज़ लाइक करो। आप ही से कह रहा हूँ, पहले कर दो उसके बाद वीडियो बनाऊंगा। करो, हाँ आप कर दिया, थैंक यू. तो क्या है कि अभी आप लोग ये आलू की फसल देख रहे हो। सबसे पहले आपको मैं बैक कैमरे से यहाँ का पूरा का पूरा पोजीशन बताता हूँ और अपने क्षेत्र की स्थिति क्या है वो बता रहा हूँ, मतलब अपने क्षेत्र की बता रहा हूँ टोटल, और आपके क्षेत्र में क्या स्थिति है वो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइएगा, या मैं नेक्स्ट डे जब भी पाँच बजे लाइव आऊँगा शाम को कोई ना कोई मंडी से, तो आप लोग उसमें भी मुझे बता सकते हो। तो चलिए बैक कैमरे से सीधा वक्त को न बर्बाद करते हुए हम लोग सीधा टॉपिक पे बात कर लेते हैं। देखो, जिन भाइयों का कमेंट आ रहा था कि भाई आपके क्षेत्र में आलू का जो फसल है वो कैसा है, आपको मैं आलू की फसल दिखा दे रहा हूँ। ये देखो भाई साहब, हमारे हिसाब से बढ़िया, बहुत बेहतरीन सुंदर आलू की फसल खड़ी है और इतनी लंबी लंबी इसकी आल हो गई है और किसी प्रकार का कोई रोग मुझे नहीं, मतलब ये हल्का फल्का तो मतलब ये पीलापन तो आ ही जाता है, लेकिन आप लोग देख पा रहे हो ऊपर से कितना बढ़िया बेहतरीन आलू दिखाई दे रहा है, मतलब बिल्कुल बढ़िया। इसके बगल में भी एक खेत है, वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। बात बाकी मैंने अपने क्षेत्र के जितने भी खेतों में भ्रमण किया है, आई मीन जा जा कर देखा है, तो भाई हर खेत में फसल बिल्कुल ठीक ठाक नज़र आ रही है। और ये भी आप देख पा रहे हो, ये जो है अभी कम दिनों का आलू है शायद, तो इसका भी मतलब ठीक ठाक माहौल दिखाई दे रहा है। और बगल में ये सरसों खड़ी है भाई, और उधर भी सरसों खड़ी है, और इधर भी कुछ सरसों है, मतलब इधर आलू सरसों लगभग काफ़ी मात्रा में है। तो इधर भी देखो आलू ही खड़े हैं, ठीक है। ये भी आलू है, पूरा का पूरा खेत आलू का दिखाई दे रहा होगा आपको, वो भी आलू खड़ा है और ये पूरे के पूरे खेतों में आलू है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि हमारे क्षेत्र में किसी प्रकार की कोई भी आलू की फसल में किसी प्रकार का कोई भी रोग अभी तक तो मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। और अभी फिलहाल में जो भी किसान भाई आलू की खुदाई कर रहे हैं, प्रति बीघे में मतलब 28 से लेकर और 40 कट्टे तक निकल रहे हैं इस समय। और जितने भी किसान भाई आलू की जो खुदाई कर रहे हैं वो अभी फिलहाल में ज़्यादातर गेहूं की बुआई के लिए आलू की खुदाई कर रहे हैं। और यहाँ पे देखो शायद ये खुदाई वगैरह भी हुई थी, मतलब ये ऐसे ही निकाला होगा, आलू तो ले गए होंगे शायद भैया। हाँ पक्का लेके चले गए। तो ये ना मतलब बेल है मतलब कुछ चढ़ाया होगा भरा हरा, या कोई जंगली जानवर या कोई ना नुकसान करके गए होंगे। ये हाँ पक्का नुकसान करके ही जाते हैं, देखो। ये देखो यार भाई, बहुत नुकसान होता है। ये देखो कोई ना कोई जानवर आके सब खदो के चले जाते हैं यार। तो देखो वैसे भी तो नुकसान हो रहा है। कंटिन्यू देखो यार ये सब सब बर्बादी है ना मतलब एक तरीका की। तो ये देखो भैया हमारे यहाँ बिल्कुल फसल ठीक ठाक है। और आज के आलू का भाव जो है अभी थोड़ी ही देर में आप लोगों को हम सीधा मंडी से लाइव जाकर दिखाएंगे कि लाइव आज छिबरामऊ मंडी में आलू का भाव क्या रहा और क्या पोजीशन है। लेकिन मैं सभी किसान भाइयों से अनुरोध करना चाहता हूं कि किसान भाई आलू की बिक्री करने से पहले आलू का जो भाव है उसे पता जरूर कर लिया करें, ताकि उनके आलू का जो भाव है उनको सही मिल सके। तो प्लीज़ किसान भाइयों से अनुरोध है, सभी लोग आलू बिक्री करने से पहले भाव पता कर लिया करें, एकदम किसी भी प्रकार की जल्दबाजी ना किया करें, क्योंकि इससे उनका नुकसान होता है, आप लोगों का नुकसान हो जाता है भाई। जब भाव चल रहा है इस समय आमतौर पे 350 से लेके 400 रुपये प्रति कट्टा, और किसान भाई आके 280 में बेच के चले जाते हैं, 300 में बेच के चले, भाई ऐसे कैसे हो सकता है? आप लोग खुद ही इस चीज़ का मतलब डिसीजन ले सकते हो। तो अभी फ़िलहाल में हमारे यहाँ किसी प्रकार का कोई रोग नहीं है। आपके क्षेत्र में कौन सा रोग है, क्या स्थिति है, आप लोग प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। और रही मौसम की जानकारी, आप लोग देख पा रहे हो हमारे यहाँ मौसम जो था दो दिन से थोड़ा गड़बड़ था, मतलब कि मालूम पड़ रहा था कि बरसात हो सकती है, लेकिन अभी आप लोग देख पा रहे हो किसी प्रकार का कोई भी अब बरसात का मौसम नहीं मालूम पड़ रहा है। बाकायदा बढ़िया तरीके से मतलब आप लोगों के सामने है, ये जो भी है स्थिति है, किसी प्रकार का कोई बारिश का संभावना नहीं लग रहा है। तो प्लीज़ जो जो किसान भाई, जो जो व्यापारी भाई हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार से आलू का रोजाना का अपडेट लाते रहते हैं। तो अभी किसी प्रकार का कोई भी किसी भी फसल में भाई रोग नहीं है, नहीं है, नहीं है।